हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरी यूट्यूब चैनल natural beauty में। आज मैं आप सभी को फेस पैक के बारे में बताऊंगी जो इसे आप घर पे बनाकर ही चमकदार त्वचा पा सकते हैं। फेस पैक ना सिर्फ हमारे स्किन के लिए बल्कि हमारी स्किन में वो स्मूथ, वो जो ग्लोइंग इफ़ेक्ट लाता है, जिसके लिए हमें हफ्ते में एक बार फेस पैक ज़रूर करना चाहिए। ऐसे तो हमें फेस पैक हफ्ते में दो से तीन बार लगाना चाहिए, पर आजकल की भागदौड़ की ज़िंदगी में हमें टाइम नहीं मिल पाता है कि खुद के लिए, खुद के फेस के लिए, खुद के बॉडी के लिए हम केयर कर सकें। तो इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आज मैं आपको बहुत ही असरदार फेस पैक बताने वाली हूँ, जिसे इस्तेमाल करके आप गर्मियों में अपने चेहरे से ऑयलीनेस को दूर कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आजकल के बिज़ी लाइफ में हम होममेड रेमेडी यूज़ ना करके मार्केट के beauty products, beauty face pack ये सब यूज़ कर लेते हैं, जिससे ब्यूटी प्रोडक्ट तो ब्यूटी फेस पैक तो हमारे कुछ टाइम के लिए स्किन पे सूट कर जाता है, लेकिन वो हमेशा के लिए, लाइफ टाइम के लिए सही नहीं होता है, क्योंकि आखिर जितना भी ब्यूटी प्रोडक्ट तो केमिकल द्वारा ही ना बनाया जाता है, तो इसीलिए हमारे स्किन में जब तक वो लगाओ सही है और उसे छोड़ देने के बाद हमारे स्किन में बहुत तरह तरह के प्रॉब्लम आने लगते हैं। और फ्रेंड्स, इस प्रॉब्लम का सलूशन सिर्फ होम रेमेडी ही है, क्योंकि होम रेमेडी हमारे स्किन में अगर कोई सूट ना करे तो कोई उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं होते हैं। फेस पैक बनाने के लिए आप आधा चम्मच गुलाब जल लें, दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी लें। मुल्तानी मिट्टी हमारे स्किन के गड्ढों को भरती है और हमारे स्किन में से ऑयली ऑयलीनेस को निकालती है। चार चम्मच दही ले। दही में एंटी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जो हमारे स्किन के लिए बहुत ही लाभदायक होती है। इसे अच्छी तरह से मिक्स करके आप अपने चेहरे पे लगाएं और चेहरे पर इसे पंद्रह मिनट तक रखें। पंद्रह मिनट के बाद सूख जाने पर इसे हल्के पानी से गीला करके धीरे धीरे हटाइए। धीरे धीरे निकालने के बाद आप देखेंगे कि आपका चेहरा पहले से ज़्यादा स्मूथ और नेचुरल सॉफ्ट दिखेगा। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं ऐसे ही कुछ इन्फॉर्मेशन वीडियो के साथ अगली वीडियो में। Thank you.